नमस्कार, मैं डॉक्टर विपिन Bansal, vastu कंसल्टेंट। आज फिर मैं अपने यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में आए हुए मैसेज का जवाब देना चाहूँगा। राकेश वधवानी जी का मैसेज आया है, इन्होंने लिखा है, सभी वास्तुशास्त्री ये कहते हैं कि stairs के नीचे यहाँ ये नहीं होना चाहिए, वहाँ ये नहीं होना चाहिए, लेकिन मेरा सवाल है कि stairs के नीचे की खाली जगह का क्या उपयोग करना चाहिए। देखिए, मैं आपको कहना चाहूँगा, आपकी stairs नॉर्थ ईस्ट में बनी हुई है, नॉर्थ में बनी हुई है, ईस्ट में बनी हुई है या घर के सेंटर जोन में, मध्य भाग में बनी हुई है, तो इन दिशाओं में आपकी stairs के नीचे कोई भी सामान नहीं होना चाहिए। जब जब आप stairs के नीचे सामान भरेंगे, उसे स्टोर बनाएंगे, तो वो तकलीफ़ आपको ज़रूर देगा, आपके यहाँ परेशानी ज़रूर आएगी। आपकी stairs नॉर्थ वेस्ट में बनी हुई है या साउथ ईस्ट में बनी हुई है, यहाँ पर हल्का फुल्का सामान थोड़ा बहुत रख सकते हैं। कोशिश करें कि नॉर्थ वेस्ट का एरिया आपका, यानी नॉर्थ वेस्ट में आपकी stairs बनी है तो उसका हिस्सा आपका खाली होना चाहिए। जो आपका अपना साउथ ईस्ट में stairs बनी हुई है, वहाँ पर आप अपने साउथ ईस्ट जोन में stairs के नीचे इन्वर्टर रख सकते हैं। आपकी stairs साउथ जोन में बनी हुई है या वेस्ट जोन में बनी हुई है, यहाँ पर आप अपना भारी सामान रख सकते हैं। साउथ वेस्ट में आपकी stairs बनी हुई है तो यहाँ पर भी आप भारी सामान stairs के नीचे रख सकते हैं, लेकिन जो ज़रूरी सामान है, जो कीमती सामान है, वो stairs के नीचे नहीं आना चाहिए। इस बात का आपको ख़ास तौर पर ध्यान रखना चाहिए। मैंने क्या बताया आपको, नॉर्थ ईस्ट में, नॉर्थ में, ईस्ट में और सेंटर में आपकी stairs है, तो वहाँ stairs के नीचे कोई भी सामान नहीं आना चाहिए। नॉर्थ वेस्ट जोन में अगर मजबूरी हो तो हल्का फुल्का सामान रख सकते हैं। कोशिश करें कि नॉर्थ वेस्ट जोन में बनी हुई stairs के नीचे भी कोई सामान ना रखें। ऐसे ही साउथ ईस्ट में जो stairs बनी है वहाँ पे मैंने आपको बताया कि इन्वर्टर आप रख सकते हैं। बाकी साउथ जोन में, वेस्ट जोन में और साउथ वेस्ट जोन में आप भारी सामान stairs के नीचे रख सकते हैं, उसको स्टोर बना सकते हैं। कीमती सामान आपने वहाँ पर नहीं रखना है। आप इन बातों का ध्यान रखेंगे तो मेरा अपना ये मानना है कि आपको stairs के नीचे सामान रखने से कोई तकलीफ़ नहीं होगी। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी तो मेरी इस वीडियो को लाइक करें और मेरी इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के फेसबुक ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप भी अपनी किसी साइट के बारे में जानना चाहते हैं, आपका भी कोई सवाल है, कोई क्वेश्चन है, तो आप हमारे यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में मैसेज लिख सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा कि वीडियो के माध्यम से आपके क्वेश्चन का आंसर ज़रूर दूँ। आप अपनी किसी भी साइट के लिए ऑनलाइन सलाह लेना चाहते हैं तो आप हमसे ऑनलाइन सलाह भी ले सकते हैं और आप अपनी किसी भी साइट का मैप बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ से वास्तुशास्त्र के अनुसार मैप भी बनवा सकते हैं। आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं या अपने घर को रेनोवेट करने जा रहे हैं या आप अपनी नई फैक्ट्री लगाने जा रहे हैं या आपकी फैक्ट्री में बार बार दिक्कत आ रही है तो आप हमारी पुस्तक लक्ष्मी प्रवेश कैसे हो मंगवा सकते हैं। हमारी यह पुस्तक आपकी बिल्डिंग को वास्तु दोष मुक्त बनाने में सहायक जरूर होगी। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।